Suresh Raina का नाम सुनते ही cricket प्रेमियों के दिल में एक खास जगह बन जाती है। जब रैना मैदान पर उतरते थे तो गेंदबाजों के दिल में खौफ छा जाता था। भले ही उन्होंने इंटरनेशनल cricket से संन्यास ले लिया हो, लेकिन उनकी बल्लेबाजी का जलवा अभी भी कायम है। हाल ही में अमेरिका में चल रही National Cricket League T10 में Suresh Raina ने दिखा दिया कि उनका बल्ला आज भी उतना ही खतरनाक है जितना उनके करियर के सुनहरे दिनों में था। रैना ने न्यूयॉर्क लायंस की कप्तानी करते हुए लॉस एंजेल्स वेब्स के खिलाफ 28 गेंदों पर तिरपन रनों की धमाकेदार पारी खेली। इस पारी में उन्होंने शाकिब अल हसन जैसे मंजे हुए गेंदबाज को भी नहीं छोड़ा। शाकिब, जो आज भी इंटरनेशनल cricket में सक्रिय हैं, उनकी गेंदों पर रैना ने दो लगातार छक्के जड़े, जिससे सभी cricket फैंस हैरान रह गए। रैना ने इस पारी में छह चौके और तीन छक्के लगाए। उनकी यह पारी इतनी धमाकेदार थी कि न्यूयॉर्क लायंस ने दो विकेट खोकर 126 रन का विशाल स्कोर खड़ा किया। रैना की कप्तानी और बल्लेबाजी ने उनकी टीम को 19 रनों से जीत दिलाई। इस मैच में रैना के अलावा श्रीलंका के पूर्व सलामी बल्लेबाज यूपुल थरंगा ने भी शानदार 40 रनों का योगदान दिया। शाकिब अल हसन की कुटाई से लेकर टिम डेविड, टॉड एस्ले और टाइमल मिल्स जैसे गेंदबाजों की भी रैना ने जमकर खबर ली। उनकी यह पारी देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लगा कि उन्होंने cricket से संन्यास लिया है। उनकी टाइमिंग, फुटवर्क और शॉट्स बिल्कुल उसी अंदाज में थे जैसे हम उन्हें IPL और इंटरनेशनल cricket में देखते थे। इस मैच ने यह साबित कर दिया कि भले ही Suresh Raina इंटरनेशनल cricket से रिटायर हो चुके हैं, लेकिन उनकी फिटनेस और बल्लेबाजी आज भी टॉप क्लास है। फैंस को रैना की इस पारी ने एक बार फिर उनके पुराने दिनों की याद दिला दी। तो दोस्तों, क्या आप भी इस पारी को देखकर उतने ही एक्साइटेड हैं जितना हम हैं? क्या आपको लगता है कि रैना को वापस cricket के बड़े मंच पर खेलते देखना चाहिए? अपनी राय हमें कमेंट्स में जरूर बताएं।